अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करूँगा आप सब अच्छे होंगे। आप सबको ईद मुबारक। ईद का पहला दिन तो ख़त्म हो चुका है, अब बाकी बचा है दो दिन। तो इस वीडियो में saudi arabia से जुड़ी कुछ ज़रूरी अपडेट आप लोगों को शेयर करूंगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको डेली बेसिस पे मिलते रहेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला अपडेट है ड्राइवर्स को लेके। जितने भी saudi arabia में ड्राइवर्स हैं जो ट्रक्स वगैरह चलाते हैं, आपको जानना ज़रूरी है। आज से यानी सेकेंड मई 2022 से एक नया कानून बन चुका है saudi arabia में। जो भी ट्रक 20 साल हो चुका है वो ट्रक आप नहीं चला सकते। अगर आप वो चलाते हुए पकड़े जाते हो तो फिर आपको गरामा मारा जाएगा। फ़ाइन वगैरह कितना होगा ये तो रिपोर्ट में एक्सप्लेन नहीं किया गया है, लेकिन यहाँ के हुकूमत ने तकरीबन एक महीना पहले ही अनाउंस करके बताया था, जितना भी saudi arabia में ट्रक कंपनीज है या फिर ओनर्स है, उनको ये बोला गया था कि जो ट्रक पुराने हो चुके होंगे उनको अब यहाँ पे चलाने के लिए अलाउ नहीं कर सकते। हुकूमत का ये डिसीजन के पीछे रीज़न ये बताया गया है, जो पुराने ट्रक्स होते हैं उसमें धुआं वगैरह ज़्यादा निकलता है, जिससे हमारा वातावरण जो है वो प्रदूषित होता है। इसके साथ ही वो ज़्यादा फ्यूल भी पीते हैं और उसमें मेंटेनेंस का खर्चा भी ज़्यादा होता है, आए दिन वो ख़राब होते रहते हैं। इसके बाद ड्राइवर्स के लिए ही मुरूर के तरफ से भी एक अपडेट है। जो भी गाड़ी यहाँ पे चलती है उसका रजिस्ट्रेशन कंपलसरी रहता है saudi arabia में। तो अब अगर कोई भी बंदा अपना गाड़ी का रजिस्ट्रेशन नहीं कराते हैं और चलाते हुए पकड़े जाते हैं तो फिर आपको हंड्रेड रियाल का फ़ाइन होगा। इसके बाद उमराह परमिट को लेके एक इम्पोर्टेंट अपडेट है। आप में से बहुत लोगों को उमराह का परमिट नहीं मिल रहा होगा और अभी अगर आप उमराह करने के लिए जाएंगे तो आपको परमिट लेना ज़रूरी है। बिना परमिट के जाएंगे दस हज़ार रियाल का फ़ाइन है। तो उमराह का परमिट आप इतमारना एप्लीकेशन के थ्रू कर सकते हैं या फिर tawakkalna के थ्रू भी कर सकते हैं। अभी रिसेंटली बहुत लोगों को प्रॉब्लम आ रही है इतमारना एप्लीकेशन के थ्रू उमराह का परमिट बुक करने में। तो हज मिनिस्ट्री का कहना है आप अपना इतमारना एप्लीकेशन को अपडेट करिए या फिर उसको अनइंस्टॉल करके फिर से इंस्टॉल करिए, तब आपको दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद लास्ट दो वीडियो में मैंने आप लोग को बताया था कि tawakkalna का एक दूसरा सिमिलर एप्लीकेशन सऊदी हुकूमत ने लॉन्च किया है, tawakkalna सर्विसेज। तो उमरा परमिट वगैरह जो इससे पहले हम लोग पुराना tawakkalna से बुक करते थे वो अब उससे नहीं कर सकते। आपको उमरा का परमिट बुक करने के लिए tawakkalna सर्विसेज नाम करके जो नया एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड करना ज़रूरी है। उसको डाउनलोड करना बहुत सिंपल है। जब आप अपना पुराना tawakkalna में लॉगिन करेंगे उस समय आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद सीधा आप रिडायरेक्ट हो जाइएगा गूगल क्रोम में, वहाँ से आप उसको ईजिली इंस्टॉल कर सकते हो। नया tawakkalna सर्विसेज एप्लीकेशन में लॉगिन करने के लिए जो आपका पुराना आईडी पासवर्ड है ओल्ड tawakkalna का, वही आप यूज़ कर सकते हो, उससे आप लॉगिन कर सकते हो। इसके बाद एक अपडेट है सऊदी जनरल अथॉरिटी की तरफ से। saudi arabia का जीडीपी में 2022 का फर्स्ट क्वार्टर में बहुत ही अच्छा इंप्रूवमेंट देखा गया है। 2022 का फर्स्ट क्वार्टर में 9.6 परसेंट जी डी पी इम्प्रूवमेंट देखा गया है saudi arabia का। और मिनिस्ट्री का ये भी कहना है saudi arabia ने 2011 के बाद ये सबसे हाईएस्ट नंबर हासिल किया है जीडीपी में। इसमें कोई शक नहीं है दोस्तों, क्योंकि सऊदी हुकूमत जिस तरह से प्लान बना रही है, जिस तरह से इनका स्ट्रैटेजी है काम करने का, उससे ऑब्वियसली saudi arabia का जो जीडीपी है उसमें इम्प्रूवमेंट आएगा। इसके बाद जाहिरुद्दीन भाई ने एक सवाल पूछा था कि न्यू इकामा में टेस्ट देना होगा या नहीं देना होगा। तो फिलहाल अगर आप टेक्नीशियन का नया वीज़ा में saudi arabia आए हैं तो Saudi council of engineer mandatory होगा। इकामा टेस्ट के बिना भी आपका इकामा बन जाएगा, क्योंकि रिसेंटली बहुत लोगों का इकामा बना है। लेकिन नेक्स्ट ईयर जब आप अपना इकामा रिन्यू करेंगे, हो सकता है उस समय आपको टेस्ट देना पड़े, क्योंकि इकामा टेस्ट अभी टेम्प्रोरी बंद है और टेस्ट कभी भी स्टार्ट हो सकता है। तो इस वीडियो में इतना ही। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलते रहेंगे। मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching.